Oxygen OS 11 के through OnePlus ने एक काफी बड़ा jump shift लिया था अगर हम compare करें उसके previous version यानि Oxygen OS 10 से तो Oxygen OS 11 is one of the greatest UI in 2020 Android 11 के कमाल के features के साथ में Oxygen OS 11 is one of the best UIs in 2020 सो कुछ उसी तरह से जो उसका next part है यानि उसका next version OnePlus Oxygen OS 12 वो हमें इस साल देखने मिलेगा आज के इस वाले वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आपको ऐसा क्या खास देखने मिलेवारा है Oxygen OS 12 में जिसके लिए आपको वेट करना चाहिए वीडियो काफी ज़दा कमाल का है मसा आएगा देखते रिए इस वाले वीडियो को पूरा एंड तक देखना स्किप मत करना तो आप शायद से बेटर नंडर्स्टेंगा कर पाओ इस वाले Oxygen OS 12 को सबसे पहले बात करते हैं फीचर के ओवर्व्यू की तो यहां पर जो एओड है उसमें आपको नया वर्शन देखने मिलेगा एस यूजवल एंड काफी ज्यादा अमेजिंग होने वाला है वही पर अगर मैं बात करूँ जैन मोड की तो उसका 3.0 आपको इस साल देखने मिलेगा Canvas AOD में भी आपको 2.0 वर्शन देखने मिलने वाला है जो की और ज़ादा अमेजिंग चीज़ है और साथ साथ में वेडियो बोके फाइनली आपको देखने मिल जाएगा Oxygen OS 12 के दरू Night Escape का नेक्स वर्शन याने Night Escape 2.0 5G Ready Smartphone as well as Optimized Performance in 5G Mode और साथ साथ में आपको एक अच्छी खासी User Interface देखने मिले वाली है Lock Screen पर, Home Screen पर as well as Whole Interface पर Native Call Recorder भी आपको देखने मिल जाएगा So काफी ज़दा कमाल की चीज़े होने वाली हैं आपको इस वाले अपडेट में देखने मिलने वाली है So बस वीडियो देखो थोड़ा सा Explain करता हूँ आपको इनी सारे Features के बारे में अगर हम बात करें AOD की So यह जो नया वाला AOD है यह खास इसलिए है क्योंकि इस बार आपको काफी ज़दा अनग और यूनीक बिलकुल Clock Size देखने मिलने वाली है क्योंकि यहाँ पर कई सारी चीज़ें आपको बेस्ट रहेंगी ओपो की R&D से तो जैसा आपने देखा होगा ColorOS 11 में कि ओपो ने काफी ज़दा कमाल का AOD बनाया था तो कुछ इसी तरह का AOD आपको Oxygen OS 12 में भी देखने मिलेगा जो कि again काफी ज़दा amazing चीज हो जाती है अगे बढ़ते हैं अब आपको बताता हूं मैं Zen Mode के बारे में अगर आप Oxygen OS को थोड़े टाइम से फॉलो कर रहे हो तो आपको पता होगा कि Zen Mode is one of the greatest thing पूरा का पूरा जो Android scenario है उसमें मुझे लगता है कि Zen Mode सबसे जादा better digital well-being product निकल कर सामने आया है क्योंकि यहां पर आप अपनी जो normal elements है उससे distract नहीं होते और साथ साथ में आप अपने daily routine का भी ख्याल रखते हो तो उसी का नया version देखने मल सकता है काफी सारे bug fixes के साथ में आपको oxygen OS 12 के थूँ तो यह बहुत जादा amazing चीज है और मेरे हिसाब से आप लोगों को इसके लिए basically wait करना चाहिए सथ-सथ में जो interface है वो और भी जादा कमाल हो जाएगा अगर आपको Zen Mode में और जादा additional features देखने मिल जाए तो कुछ खास bug fixes के साथ में हो सकता है आपको यह वाला mode भी देखने मिल जाए and काफी साथ कमाल का interface आपको देखने मिल सकता है आगे बढ़ते हैं and आप मैं आपको बताता हूँ Canvas AOD के बारे में So Canvas AOD is one of the unique features जो कि आपको already काफी सारे Ui's में देखने नहीं मिला हो So यहाँ पर आपको एक कमाल की चीज़ देखने मिलती है जो कि है आप actually अपनी captured photo को sketch work में produce कर सकते हो As well as default lock screen पर भी set कर सकते हो automatically जो काफी ज़दा amazing चीज़ है and बहुत ज़दा unique concept यह मुझे देखने में लगता है So यहाँ पर आपको इसका एक नया version देखने मेलेगा in the OxygenOS 12 VUI As well as आप expect कर सकते हो कि यहाँ पर आपको बहुत सारे improvements and as well as ability देखने मिल चाहेगी यह यह हो सकता है actually हो सकता है क्योंकि OxygenOS 11 के launch के time पर company ने यह चीज़ को predict किया था कि Canvas AOD one of the revolutionary features में से आता है तो यहाँ पर हो सकता है कि इसका second version आपको OxygenOS 12 के तुरू और भी ज्यादा कमाल की features देखने मिल चाहे अब बात करते हैं background blur की याने video bokeh की यह one of the most demanding features था when it was launched in ColorOS 7.2 and ColorOS 7.2 के time पर काफी सारे लोगों कोई update दिखने नहीं मिला I am using the device which has video bokeh in it तो मुझे पता है कि ColorOS 11 तक आते आते यह one of the greatest thing to happen है and सथ-सथ में इसके next versions के तुरू यह और जदा improve होने वाला है so क्योंकि आपको पता होगा कि OnePlus merges into Oppo and Oppo की R&D जो है OnePlus के लिए भी काम करती है so OnePlus के लिए जो Oppo की R&D है क्या पता उस हिसाब से हमें OnePlus के OxygenOS 12 के तुरू यहां पर आपको देखना मिल जाए एक कमाल का feature जो की है video bokeh and guys आपको एक चीज और बता देता हूँ कि यह जो वीडियो bokeh mode होगा यह और जादा soothing होगा क्योंकि when it comes to OnePlus वो एक premium brand हो जाता है as well as जो Oppo की R&D के दुरू आपको देखने मिला है Colorless 11 में कुछ उसी तरह का video bokeh आपको देखने मिल जाएगा OnePlus के OxygenOS 12 के दुरू आने वाला जमाना 5G का होने वाला है जैसा कि आपको पता ही होगा so कुछ उस 5G के जमाने के हिसाफ से युगाइस को भी develop होना पड़ेगा जैसे कि आपको OxygenOS 11 एक 5G ready पूरी तरह से software के साथ देखने मलता था कुछ उसी तरह से OxygenOS 12 is coming to one another level of that and यहां पर आपको एक network acceleration करके feature देखने मिलेंगे जो कि आपको batter provide करेंगे bands के साथ में connectivity as well as 5G ready जो भी smart phones उसको यह बहुत जादा अच्छा integration देने वाले है जो कि यह वाला feature होने वाला है देखते हैं क्या होता है और यह वाला feature कैसा निकल कर सामने आता है आगे बढ़ते हैं आपको एक और कमाल की features के बारे में बता देता हूं जैसे आपको बता होगा कि optimization काफी साथा जरूरी होता है smart phones में तो कुछ इसी तरह से OxygenOS 12 अपने साथ में लेकर आने वाला है बहुत जादा optimized interface जो कि अपने animations and bugs improvements के लिए जाना जाएगा यहाँ पर आपको जो UI देखने मिलेगी वो कई सारे applications के साथ में उतनी ही जादा connected होगी जितना जादा connected OPPO and OnePlus हैं कुछ जी तरह से समझ जाओ कि बहुत जादा amazing performance आपको देखने मिलने वाली है as well as जितने भी bugs OxygenOS 11 के तुरू आपको देखने मिले थे hope so आपको वो सारे bugs का resolution यहाँ पर देखने मिल जाए last but not the least आपको बता देता हूँ native call recording के बारे में so जैसे आपको पता होगा कि OnePlus ने अभी तक native call recording नहीं दी थी and but this time यहाँ पर Google के साथ integrated partnership के बाद Google Tyler application में native call recording आपको देखने मिल सकती है जो कि one of the best feature होने वाला है and बहुत जादा demanding feature होने वाला है क्योंकि काफी time से हम लोग wait कर रहे थी कि इस तरह कोई feature हमें देखने मिल जाए so कुछ इसी तरह से आपको features देखने मिलते हैं OnePlus के smartphone में याने की OxygenOS 12 में so देखते हैं किस तरह से OnePlus के OxygenOS 12 को support कर पाते हैं smart phones यहाँ पर मैं आपको एक expected eligible devices list भी बता देता हूँ जिसे कि आप थोड़ा सा better तरीके से अशौर हो जाओ कि कौन से कौन से smartphone में यह वाला update देखने मिल सकता है सबसे पहले and सबसे importantly OnePlus की 8 series जो कि यह OnePlus 8, OnePlus 8 Pro and OnePlus 8T smartphones तो यह तीनो smart phones surely इस update को grab करने वाले है no doubt and यहाँ पर आपको एक कॉफी कमाल का मतलब जो features के साथ में देखने मिलेगा वह बहुत जादा कमाल का है first batch के तुर आपको इनी smart phones में update एकने मिलेगा then उसके बाद आपको देखने मिलेगा OnePlus 7 series में and 70 series पे अगर मैं बात करो latestly launch OnePlus Nord, OnePlus Nord N100 and OnePlus Nord N10 तो यह तीनो smart phones भी perfectly eligible है इस वाले update के लिए so इन तीनो smart phones में भी यह वाला update आपको surely देखने मिलेगा मेरे हिसाब से यह eligible device list है काफी हद तक असली है and काफी हद तक legit है आपको अगर यह वाला update अच्छा लगा so please make sure आप मुझे बताओ in the comments के आपको इनमे से कौनसा feature सबसे पसंद आया and साथ-साथ में आप हमारे चैनल के साथ बने रही है by subscribing our channel and pressing the bell icon ताकि हम आगे भी जभी इस तरह के वीडियो बनाएं तो notifications आपको सबसे पहले पहले पहुचाएं so that's it for this video thank you very much Tricky Anjh as well as thank you very much Updatescoop.com once again for providing the footage as well as the post so मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में तब तक लिए जाएं and as always one day mahatram Welcome back in another episode of Go Gossipy When I was in college, I would wear eyeliner, I would wear everything, I would wear normal jeans, t-shirt I was a regular girl, noisy, bubbly, loud she used to look at me like this, she would be modeling, Miss India type combination of both my guru and my pageant where it started I had a lot of Miss India auditioned after those many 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 rejections when I was in the office, how to do cuck out I used to go to the washroom to do 10 squats when I was in Miss India, I was a little motivated girls have hate comments, tolls, cheap DMs I didn't think that I would call I didn't think that I would call and I didn't know how to do it she loved performing every task yeah ma'am loves people who perform it the answer to is love yeah you've heard the whole thing I've heard the whole thing I've answered the whole question I don't think that I have DMed I don't know how to do it in my own words you can hear the whole thing do me you can hear it